नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि हम जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म के जरिए हमारे पीएफ अकाउंट में गलत अपडेट हुई जानकारियों को सही करवा सकते हैं। अब जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म के जरिए पीएफ अकाउंट में गलत अपडेट हुई जानकारियां तो सही हो जाती है, लेकिन जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म को इस्तेमाल करने में कुछ पीएफ मेंबर्स को परेशानी आती है, जिनके कारण पीएफ अकाउंट में करेक्शन नहीं हो पाता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म को इस्तेमाल करने में पीएफ मेंबर्स को कौन सी परेशानी आती है और साथ ही में मैं उन परेशानियों का हल भी आपको बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। दोस्तों, जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म को इस्तेमाल करने में क्या परेशानी आती है ये समझने के लिए हमें यह समझना होगा कि जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म को इस्तेमाल करने की प्रोसेस क्या है, यानी कि जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म के जरिए पीएफ अकाउंट में करेक्शन करवाने की प्रोसेस क्या है ये हमें समझना होगा। तो अगर आपके पीएफ अकाउंट में कोई जानकारी गलत अपडेट है जिसे आप जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म के जरिए सही करवाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म को इन एंड भरना होगा। अब इस फॉर्म को इन एंड भरने के लिए ये फॉर्म आपके पास होना चाहिए। तो इस फॉर्म को आप गूगल से डाउनलोड कर सकते हैं। फॉर्म को डाउनलोड करने के बाद आपको इस फॉर्म का प्रिंट निकलवा लेना है। अब आपके पास ये फॉर्म आ चुका है तो आपको इस फॉर्म को इन एंड भरना है। इस फॉर्म में आपको जानकारियां लिखनी है जिन जानकारियों को आप अपने पीएफ अकाउंट में सही करवाना चाहते हैं। तो इस फॉर्म को इन एंड भरने के बाद में, कंप्लीट करने के बाद में आपको इस फॉर्म के साथ में कुछ डॉक्यूमेंट लगाने हैं। अब बारी आती है इस फॉर्म पर पीएफ मेंबर्स के साइन और एम्प्लॉयर के सील साइन करवाने की। तो पीएफ मेंबर्स के साइन तो हो जाते हैं क्योंकि इस फॉर्म को खुद पीएफ मेंबर से भरता है, लेकिन एम्प्लॉयर के सील साइन के लिए हमें एम्प्लॉयर के पास जाना पड़ता है। तो जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म में आने वाली जिन परेशानियों के बारे में मैं बात कर रहा था उनमें से पहली परेशानी यहीं पर आती है। वो परेशानी ये है कि कुछ पीएफ मेंबर्स के साथ ऐसा होता है कि वो जिस कंपनी में जॉब करते थे वो कंपनी बंद हो चुकी है, या फिर उनका एम्प्लॉयर उनके जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म पर सील साइन नहीं करता है, और जब तक जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म पर एम्प्लॉयर के सील साइन नहीं होंगे तब तक ये फॉर्म पीएफ ऑफिस में जमा नहीं होगा। तो अब इस परेशानी का हल ये है कि अगर आपके साथ में भी ऐसा होता है कि जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म पर किसी कारण के चलते आपके एम्प्लॉयर के सील साइन नहीं हो पाते तो आप जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म पर बैंक मैनेजर के सील साइन करवा सकते हैं। अगर बैंक मैनेजर भी जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म पर सील साइन करने से मना करता है तो आप जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म पर गजेटेड ऑफिसर के भी सील साइन करवा सकते हैं। अब गजेटेड ऑफिसर कौन कौन होते हैं इसके बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो उसके लिए मैंने कंप्लीट वीडियो ऑलरेडी बना दिया है, उस वीडियो का लिंक आपको ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा। तो अब बात करते हैं जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म को इस्तेमाल करने में आने वाली दूसरी प्रॉब्लम के बारे में। तो यहाँ तक आपका फॉर्म कंप्लीट हो चुका है, आपने आपके फॉर्म को इन हैंड कंप्लीट कर लिया है, उसके साथ में डॉक्यूमेंट भी लगा दिए और फॉर्म पर आपने सभी के साइन भी करवा लिए। ये सब होने के बाद में अब बारी आती है इस फॉर्म को पीएफ ऑफिस में जमा करने की, क्योंकि जब तक पीएफ ऑफिस में जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म को जमा नहीं करेंगे तब तक इस फॉर्म का कोई भी महत्व नहीं है। तो अब दूसरी जो परेशानी आती है वो यहीं पर आती है। होता यह है कि जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म को कंप्लीट करने के बाद में इस फॉर्म को हमें अपने रीजनल पीएफ ऑफिस में जमा करना होता है। रीजनल पीएफ ऑफिस वो जिस पीएफ ऑफिस में हमारा पीएफ अकाउंट लिंक होता है। तो परेशानी यहाँ पर यह आती है कि कुछ पीएफ मेंबर्स का रीजनल पीएफ ऑफिस उनसे काफ़ी दूर होता है, किसी दूसरे स्टेट में या फिर किसी दूसरी सिटी में होता है, जहाँ तक जाना उनके लिए पॉसिबल नहीं है, जिस वजह से उनका जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म उनके रीजनल पीएफ ऑफिस में जमा नहीं हो पाता है। तो इस परेशानी का हल ये है कि अगर आप जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म को अपने रीजनल पीएफ ऑफिस में जमा करना चाहते हैं, लेकिन आपका रीजनल पीएफ ऑफिस कहीं दूर है, जहाँ तक जाना आपके लिए पॉसिबल नहीं है, तो आप जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म को अपने रीजनल पीएफ ऑफिस में कोरियर के माध्यम से भी जमा कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थे जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म को इस्तेमाल करने में आने वाली प्रॉब्लम के सॉल्यूशन, जिनके बारे में मैंने आपको बताया। उम्मीद करता हूं दोस्तों आज के इस वीडियो में जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म से जुड़ी जिन जानकारियों को मैं आपको बताना चाहता था उन्हें मैं आपको आसानी से समझा पाया हूँ। वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक जरूर करें, चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी।